जय हिंद, जय Bharat and welcome to DEF Talks. This is Aadi Achint. Major news आ रही है सऊदी अरेबिया, इसराइल और यूएसए की मिडिल ईस्ट का पूरा स्ट्रक्चर चेंज होने वाला है हमारी आँखों के सामने। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ये चीज मैंने पहले भी रिपोर्ट करी थी that negotiations are on between the Americans and Saudi. Saudis और अमेरिकन्स के बीच में हार्डकोर नेगोशिएशन चल रही हैं अबाउट अ सिक्योरिटी पैक्ट। अब ये सिक्योरिटी पैक्ट से क्या होगा, सऊदी को पूरी तरह से अमेरिकन फोर्सेस को कवर करना पड़ेगा, literally like NATO. So NATO का आर्टिकल 5 अमेरिका की तरफ से सऊदी को एक्सटेंड किया जाएगा, जिस तरह से साउथ कोरिया को और जापान को एक्सटेंडेड है। ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज सऊदी अरेबिया एक तरह से बोल रहा था यार मैं आप जो चाहोगे, अम-, अमेरिका आपको चाहिए कि मैं रिकग्नाइज करूँ इसराइल को, अब्राहम अकॉर्ड्स का पार्ट बनूं, ये सब ठीक है, लेकिन मेरे को मेरी सिक्योरिटी की चिंता है, आप मेरे को सिक्योरिटी प्रोवाइड करो, आप मेरे को अपने वेपन्स लेने दो और आप अपने ट्रूप्स यहाँ पर डालो ताकि मेरी सिक्योरिटी गारंटी रहे, तब मैं जाके कोई भी डील के ऊपर आगे साइन करने वाला हूँ। तो ये चीज सऊदी ने बोली थी and this was something which is which was in negotiation. Now इस पूरी डील के बारे में मैं आपको बताता हूँ कि भैया एंथनी ब्लिंकन साहब अभी गए हुए थे सऊदी अरेबिया, बैक एंड पे काफी डीलिंग चल रही है एंड वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के एक, अ, टॉक के बीच में एंथनी ब्लिंकन ने ऑलमोस्ट बोला है कि साहब ये deal is almost completed and इसका रोल आउट बड़ी जल्दी शुरू होगा। नाउ अगर ग्राउंड वॉर की तरफ देखें, लोग पूछेंगे यार इसमें पैलेस्टीनियंस का क्या होगा, ये क्या होगा, वो क्या होगा। देखिए दो तीन चीजें हैं उसके अंदर। गाजा की war features into that very prominently, क्योंकि कहीं ना कहीं इसराइल को अपनी ये वॉर खत्म करनी पड़ेगी, there is no question. Saudi Arabia और इसराइल की बातें शुरू होंगी, डिप्लोमेटिक टाइज शुरू हो जाएँगे and as a matter of fact Saudi Arabia will go so far as to recognise Israel as well. इसमें इसराइलीज को क्या मिलेगा, which is something I will discuss with you further. लेकिन गाजा की, गाजा और पैलेस्टीनियंस की बात करें, कहीं ना कहीं एक कुछ ना कुछ state solution, non state solution, something of the sort will happen, क्योंकि कहीं ना कहीं इस क्वेश्चन को सेटल करना बहुत जरूरी है ताकि पैलेस्टीनियंस को बोल सकें अच्छा भाई आपको जो दिया है हमने दे दिया है, बस खत्म, चुप रहो अभी, अपनी जिंदगी जियो और खत्म करो कहानी। This might be in play, क्योंकि देखिए सऊदी अरेबिया से जो स्टेटमेंट्स निकल रहे हैं कि भाई you know we, we would look for a solution of the Palestinian question. अब वो किस तरह से सोल्यूशन बाहर निकलता है, क्या निकलता है, this is something which is very interesting to know. क्योंकि अमेरिकन्स की तरफ से भी कुछ न्यूज आई कि साहब कुछ लोगों को, कुछ पैलेस्टीनियन रेफ्यूजीज को हम अमेरिकन सिटीजनशिप दे देंगे। तो मेरे ख्याल से वो एक, एक स्टेप आगे बढ़ा के कोई दूसरी कंट्रीज को भी हिंट मार रहे हैं कि यार देखो हम ले रहे हैं, तुम भी ले लो, थोड़ा सा पॉपुलेशन डिवाइड डिवाइड करते हैं, ये जो रेफ्यूजीज हैं जितने उनको जितने वहाँ पर रहना चाहते हैं रहें, थोड़ा बाहर निकलें, थोड़ी पॉपुलेशन हल्की करें and let's try and handle this situation. क्योंकि देखिए कहीं ना कहीं एक परमानेंट सोल्यूशन विच इज अभी तक जो लोग बोलते हैं टू स्टेट सोल्यूशन, कि एक स्टेट ऑफ पैलेस्टीन हो और एक स्टेट ऑफ इसराइल हो, इसकी ऊपर काफी बात लोग करते हैं। Obviously lot of us don't agree with that कि भैया ये होगा नहीं, लड़ाई झगड़े दोबारा होंगे, ये होगा वो होगा, all that is great, but please understand अगर लड़ाई झगड़े होंगे भी, सऊदी अरेबिया और इसराइल का एक लिंक बन जाएगा, which is very important for the reshaping of the Middle East. तो even if a two state solution is created and उसके बाद भी लड़ाई झगड़े चलते रहे, तो then there are, it is not a state under Israeli occupation, it will be an independent country, and as an independent country उसकी जो ठुकाई उसके बाद होनी है वो उसको अपने आप सहना पड़ेगा, दुनिया आके उसकी हेल्प नहीं करेगी। So this is also going to be a question to the Palestinians कि भाई साहब आपको दे रहे हैं, बेवकूफी करोगे उसके बाद इजराइल आके ऐसे ठोकेगा आपको। गाजा देख रहे हो ना, वहां पर चपटा मैदान, ऐसी हालत होगी आपकी भी। तो जरा समझ लो, संभल लो, ये सब कचरा बंद करो। दूसरा यहाँ पर एक चीज और होगा कि भाई कहीं ना कहीं ईरान को भी साइड करने की कोशिश की जाएगी कि भैया तुम जरा अभी संभल लो, ठीक है, ये जो चाइना के साथ तुम गद्दी में बैठ के उल्टे काम कर रहे हो ना, ये चलेगा नहीं, ठीक है। सबको पता है कि ईरान के पास कहीं ना कहीं न्यूक्लियर वेपन्स आ गए हैं और यहां पर आते हैं मेरा फेवरेट सब्जेक्ट, और ये कोई भी आपको गारंटी से बता ही नहीं पाएगा, लेकिन I am going to put my neck forward and say that जो इस एग्रीमेंट के पार्ट में सऊदी अरेबिया ने अमेरिका से बोला है कि साहब हमारा सिविलियन न्यूक्लियर प्रोग्राम को जरा आप आगे करिए। अमेरिकन ने बोला हाँ जी हाँ जी हम कर देंगे। Civilian nuclear programme nuclear programme ही होता है, तो कहीं ना कहीं हमारे जो प्यारा प्यारा पाकिस्तान है उसकी जो घंटियां हैं वो ढीली होनी शुरू हो जाएंगी, क्योंकि पाकिस्तानीज को बोला जाएगा कि बेटा पैसे चाहिए, हथियार रखो, ठीक है। तो this is what is going to happen because see Israel is a nuclear power, Iran potentially a nuclear power. अगर सऊदी को इस रीजन में डीलिंग करनी है, he also needs to be a nuclear power, ठीक है। Just having American protection will not do, उसको चाहिए अपने हथियार। बोलेगा साहब जब तुम लोग पीछे हटोगे मैं अपने आप चलाऊंगा फिर, ठीक है, ताकि पीपल नो कि नहीं नहीं यार इससे पीछे रहो। इसके अंदर सऊदीज ने भी अच्छा गेम खेला है। सऊदीज ने चाइनीज के साथ बैठ के भैया इनके साथ ईरानियंस के साथ भी दोस्ती कर ली, ये सब हो रहा है। लेकिन देखो चाइनीज, अब सब बोलते हैं भैया चाइनीज ने बड़ा मास्टर स्ट्रोक खेला था, ये करा के ये वो करा के। पंगा क्या हुआ, इससे पूरा चाइनीज का होल्ड टूट जाएगा, because Americans would have retrenched themselves within the Middle East. American interest सबसे आगे आके बैठ जाएंगे, because Israel, Saudi will have same linkages, China out of question. As a matter of fact, Israel और चाइना के रिलेशंस काफी खराब हो रहे हैं क्योंकि चाइना ओपनली सपोर्ट कर रहा है ईरान को। So this entire game will shift. But जो सऊदी ने ईरानियंस के साथ डील करी, अंदर से सऊदीज क्या कर रहे हैं, सऊदीज पैसा लगाना शुरू करेंगे ईरानियंस के अंदर कि ये लो यार थोड़े पैसे रखो, थोड़ी डेवलपमेंट करो, हम तो आपको लोन देते हैं, ये देते हैं, वो देते हैं, ऑल दैट, चलो करते रहो।
What will happen is Iran की जो एक इंटरेस्ट होगा टू हिट सऊदी और इजरायली इंटरेस्ट थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करके रिड्यूस होना शुरू हो जाएगा, बिकॉज ऑब्वियसली यार पैसे आएंगे, वो बोलेगा यार मैं इधर ही धंधा कर सकता हूँ। भारत कहीं ना कहीं आएगा, बोलेगा चल मैं थोड़ा तेल ले लेता हूँ तेरे से, विंक विंक, ठीक है, जैसे वो विंक विंक करेगा China, right? So the game is going to be very very simple. This area needs to be reformed, this area needs to be reset, और ये रीसेट हमारी आंखों के सामने होगा। सेकेंडली, आईमेक, <clears throat> बहुत लोगों का सवाल था कि साहब आईमेक का क्या होगा, यहाँ तो वॉर चल रही है, कैसे चलेगा। ओहो, यहां से एक बड़ी क्लियर चीज निकलती है, जो पूरा मिडल ईस्ट का रीसेट होगा, IMEC will be the core line of communication, जो एक ट्रेड लाइन बनेगी। This will be the core of the inter regional cooperation. कि साहब कहीं ना कहीं मैं आपको बड़ा क्लियरली बोलूं, ये IMEC is gonna be the key going forward. और ये चीज मैं नहीं बोल रहा, ये चीज इजरायलीज बोलते हैं, ये चीज सऊदीज बोलते हैं, ये चीज इमरातीज बोलते हैं, ये चीज ग्रीक्स बोलते हैं, ये चीज यूरोपियंस बोलते हैं। So there is a lot of game which is gonna happen at the back to make sure ये पूरा एक रीजन एक इंटीग्रेटेड सिक्योरिटी नेटवर्क अपने लिए बनाए और ट्रेड एंड कॉमर्स की तरफ से अपने आप इंडिपेंडेंट बने। कहीं ना कहीं यूएस थोड़ा सा मिडिल ईस्ट में रहेगा, आपके डिफेंस रिलेशंस ऑलरेडी वहां पर बढ़ रहे हैं, I two U two is already there, so you will try and get integrated into this area. And Bharat का एक बहुत बड़ा रोल आगे जाके इस रीजन के अंदर आएगा, which is something that we can see already by the way Bharat के bilateral relations, multilateral relations and जो आपके सिक्योरिटी एग्रीमेंट्स उस रीजन के अंदर बनने ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं। सो देखिए, all is well, things are going well, but Israel का जो अभी लास्ट ऑफेंसिव बचा है विच इज इन रफा, ये खत्म होना पड़ेगा before anything moves forward, because ये एक चीज है which is going to be an eyesore. ये गंदा होगा, let me tell you, because इतने सारे लोग हैं, इतने सारे ये हैं, और वहां पर हमास वाले भी बैठे हैं, तीन चार बटालियन लेके बैठे हैं, तो कुछ ना कुछ लड़ाई झगड़े जोर से होंगे वहां पर। एक इनकी पीस टॉक भी चल रही है साथ में, जहां पर एक हॉस्टेजेस को रिलीज करने की बात होती है, something is happening on the side, so if that thing works out, मेरे को लगता नहीं है, बिकॉज पहले भी ऐसी काफी चीजें हुई हैं। एक ही बार ये एक टॉक चली थी जिसमें एक सौ तीस लोग बाहर निकले थे। I don't know how that situation will go forward, but strategically अगर दूर दराज से देखें कि ये सिचुएशन अभी धीरे-धीरे करके रिजॉल्व होनी शुरू हो जाएगी, क्योंकि कहीं ना कहीं यूएस भी वहां पर गाजा के अंदर जेट, जेटी बना रहा है ताकि वहां पर ह्यूमैनिटेरियन एड ये वो थोड़ा उसको सेटल, रीबिल्डिंग एफर्ट्स ये वो जो भी करना है वहां पर करना शुरू करें। तो कहीं ना कहीं नॉर्दर्न गाजा के अंदर आप एक धीरे-धीरे करके दे विल से अच्छा भाई नॉर्मल सी लेके आओ, थोड़ा-थोड़ा ये करो वो करो, बंदों को लाओ भाई, एम्प्लॉयमेंट दो, अच्छा तुम घर बनाओ, तुम ये करो, तुम वो करो। They will try and reset the entire narrative in that place. And ये चीज आपको देखने को ऑलरेडी मिल रही है विद the, विद द गेम की भाई एक anti Palestinian sentiment, anti Palestinian नहीं बट एक एंटी दिस प्रोटेस्ट सेंटिमेंट निकलना शुरू हो रहा है, which is of course connected to this whole thing कि यार ये भी बहुत हो गया, इसको जरा चुप करो।
We can see that in the universities, we can see that in Europe, we can see that everywhere. जब people are saying यार बस enough, this thing needs to stop, इसको बंद करो, ये पैलेस्टीनियंस को चुप करो, जो इनको हाँ ठीक है ये दो, उसके बाद तुम बेवकूफी करोगे तो लात पड़ेगी जैसे किसी एक इंडिपेंडेंट स्टेट को पड़ती है। So you better bloody get your act together, नहीं तो आपकी डंकाई होगी अच्छे से। एंड कहीं ना कहीं over the future you will find something evolving into a थोड़ा सा, देखिए पूरी तरह से ईरान और ये दोस्ती दोस्त <clears throat> तो नहीं होगी, बट कहीं ना कहीं एक स्टेबिलिटी लाने की कोशिश की जाएगी। एंड उसके बाद ये चीज मैंने अक्टूबर नवंबर में बोली थी साहब, Iran will be the next on the menu, in the sense Iran को अपनी इंटरनल सिक्योरिटी पे बहुत नजर मारनी पड़ेगी, because Iran is overstepping here and there, it's trying to do stuff इधर उधर, कश्मीर का नाम लेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, is trying to do a lot of things here and there. कहीं ना कहीं Iran needs to start looking inwards, क्योंकि ये न्यूक्लियर व्यूक्लियर एंड ऑल दैट आपकी सोसाइटी को कंट्रोल नहीं कर पाएगा। रशियंस को बिजी रखा हुआ है उस तरफ यूक्रेन में, and Chinese of course Philippines में, चाइनीज को एक झटका लिखेगा आगे जाके, which is something which is very interesting. But Chinese भी कोशिश कर रहे हैं, वखान कॉरिडोर की रोड बननी शुरू हो गई है जो ईरान के थ्रू जाके अजरबैजान एंड वो एक छोटा सा जो कॉरिडोर है अर्मेनिया का, वहां से निकल के टर्की की तरफ जाने की कोशिश करिए। सो ऑल्टरनेटिव भी ये चीज चल रहा है, बट चाइना की कितनी कैपेसिटी है इस चीज को मेंटेन करने की, इस चीज को गेम खेलने की, क्योंकि चाइना की अपनी हवा वैसे भी निकलने वाली है, एंड दैट इज समथिंग निकल रही है एक्चुअली धीरे धीरे करके। So this whole geopolitical scenario around this region is gonna start changing very very fast, and जैसे जैसे ये डील मटेरियलाइज होती है, यू विल फाइंड भारत का role in this area as a central figure evolving. American जितने मर्जी आप, मैं हमेशा बोलता हूँ, जितने मर्जी नैरेटिव चला लो, जितने मर्जी वापो वूपो पे आर्टिकल लिख लो, भाई साहब, you can not ignore the geography of Bharat. So interesting games, let's go forward. हम नजर रखेंगे इसके ऊपर और आपको अपडेट करते रहेंगे। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।